देखिए, जो व्यक्ति काम करते हैं ना, वो अपना पूरा समय देते हैं, पूरा श्रम देते हैं। हम उनके लिए इसका अभिनंदन करते हैं। आजकल समय कौन देता है और बहुत कीमत है समय की। सब लोग अपने अपने कार्य क्षेत्र में व्यस्त रहते हैं और वो अपने कार्य क्षेत्र का समय सामाजिक और आध्यात्मिक परिवेश के लिए देते हैं। मैं इसलिए उनका अभिनंदन करता हूं। आलोचना, प्रशंसा, ये बात की बात है। अगर गलत करेंगे तो आलोचना होगी, लेकिन आलोचना का भी पैमाना शालीनता के रूप में होना चाहिए। अशिष्टता, अभद्रता, ये किसी भी रूप में कहीं भी किसी भी स्थिति में स्वीकार्य नहीं हो सकती। न तो व्यक्ति विशेष के लिए हो सकती है, न चारित्रिक आत्माओं के लिए हो सकती है। चारित्रिक आत्माओं के लिए तो थोड़ा और ध्यान में रखना चाहिए, उसमें तो सजगता थोड़ी और रहनी चाहिए। भले ही अगर हम किसी के प्रति हम ये जान गए हैं कि इन्होंने सिर्फ उजले कपड़े पहन रखे हैं, सिर्फ सफेद चादर है, अंदर में तो कुछ भी नहीं है, फिर भी फिर भी उस गणवेश की भी एक मर्यादा है, हमें उसका भी ख्याल रखना चाहिए। सच को कहें, सच को कहने की मनाही नहीं है, देश का संविधान अभिव्यक्ति की आज़ादी देता है, लेकिन आलोचना भी शालीनता के साथ होनी चाहिए। अखरती है वो घटनाएं, तब अखरती है जब मर्यादाओं की बड़ी-बड़ी लक्ष्मण रेखाओं के होने के बाद भी आध्यात्मिक परिवेश में राजनीतिक समीकरण बनते, बिगड़ते, टूटते दिखते हैं। जब आध्यात्मिक परिवेश में भी किसी को टारगेट किया जाता है, धर्म किसी को नीचे गिराने के लिए, झुकाने के लिए उपयोग में अगर कहीं आए, उसका परिवेश उपयोग में आए, उसके लोग उपयोग में आए, और अगर कहीं वे आवरण उपयोग में आए, तो मुझे लगता है कि फिर मर्यादाएं वहां एक क्षण नहीं रुक सकती।
हमारे अंदर सहनशीलता चूक गई है। अहिंसा परमो धर्म की पगडंडी पर चलने वालों से जब कभी जान से मारने की धमकी मिले, तब समझिए वहाँ की मर्यादा क्या है। धर्म का मर्म समझाने वाले उन आध्यात्मिक परिसरों के उन व्यवस्था बनाने वाले लोगों से उनके मन में अगर किसी व्यक्ति के नाम के प्रति इतनी, इतना जहर हो, इतनी ईर्ष्या हो, इतना द्वेष हो, इतना राग हो कि अगर वो व्यक्ति की वहाँ उपस्थिति होनी तय हो गई हो और वे लोग उन्हें पता चल जाए तो आखिरी क्षणों में उस व्यक्ति का नाम काट दे, तब वो कैसे व्यवस्था बनाने वाले लोग हैं। हमारे अंदर सहनशीलता चूक रही है, हमारे अंदर धीरज टूट रहा है। हम अपनी आलोचना सुनने का धीरज अब खो रहे हैं। हमें वही अच्छा लगता है जो हमारे गलत सलत किसी भी रूप में किए हुए काम को अच्छा कहता है। हमें वो अच्छा नहीं लगता जो हमें, जो हमें इशारों में हमारी गलतियाँ बताता है, जो बताता है कि ये आपका मार्ग नहीं है, समाज का इससे भला नहीं होगा, धर्म की इससे मर्यादा गरिमा नहीं बनेगी, धर्म की चादर इससे सफेद उजली धवलदार नहीं दिखेगी। वो आपको खटकता है। क्यों? इस सवाल का जवाब बहुत दिनों से अनुत्तरित है। मुझे नहीं मालूम इन सवालों का जवाब देने की सामर्थ्य किसी की है या नहीं। मौन रख करके, मुस्कुरा करके सवालों को टाल देना, ये विसंगतियों की कतारों को चढ़ाने का गुनाह जैसा है। मैं बड़ी क्षमा याचना के साथ, बड़ी विनम्रता के साथ कह रहा हूँ।
सवाल अपना जवाब चाहते हैं, समस्याएँ अपना समाधान चाहती है। अगर हम इन्हें टालते रहेंगे तो जख्म भरने की बजाय जख्म गहरे होते रहेंगे, और जो जख्म गहरे होंगे उनका हश्र क्या होता है। हम सवालों को नहीं टाल रहे, हम समाज के उन जख्मों को नासूर बनाने, बनने देने के लिए छोड़ रहे हैं। धार्मिक परिसरों में धर्म कितना हो रहा है, कभी-कभी मैं सोचता हूँ आध्यात्मिक पथ के जो पथिक हैं उन्हें धर्म करने का समय कितना मिलता है। मैं फिर कह रहा हूँ, कुछ अपवादों को छोड़ रहा हूँ मैं, लेकिन जो घटनाएँ, जो संभावनाएँ बनाती है ना बंधुओं, वहाँ ऐसा लगता है कि हम लोगों ने उन लोगों के लिए जिन्होंने घर परिवार छोड़ा, सब कुछ छोड़ा, उनको भी हमने धर्म के मार्ग से इधर उधर की दकियानुसी बातों में उलझा दिया है। कौन कितना कमा रहा है इसकी तलपट तो है, कौन कितना लगा रहा है इसकी तलपट भी है, और उसकी कमाई कैसी बढ़ सकती है उसके उपाय भी बता रहे हैं, लेकिन धर्म कितना है, जो गरीब है, जो अक्षम है, जो आर्थिक रूप से कमजोर है, जिसके पास काबिलियत है, उसे आगे लाने की कोशिश नहीं हो रही, क्योंकि पूजा आर्थिक संसाधनों से समृद्धि की हो रही है। पूजा आपके स्रोतों की हो रही है, आपके रुतबे की हो रही है कि आप सत्ता के गलियारों में कितनी पहुँच रखते हैं, आप प्रशासनिक महकमे में कितनी पहुँच रखते हैं। आप चाहे कैसे भी क्यों ना हो, आपका व्यक्तित्व चाहे कैसा भी क्यों ना हो, सब कुछ चलेगा। आपके पास पैसा है, आपके पास रुतबा है, आपके अवगुण भी फिर गुणों की खान बन जाएँगे। ये कैसी परिभाषा है साहब? लेकिन जब सामाजिक परिवेशों में इस तरह की घटनाएँ, इस तरह की संभावनाएँ और इस तरह की चर्चाएँ जब होती देखते हैं तब फिर यह सवाल लाजमी होता है। मर्यादाएँ जरूरी है जीवन में, हम सब जानते हैं, लेकिन सवाल यह है कि मानते कितना है। अगर मर्यादाओं को हमने माना होता तो फिर आध्यात्मिक परिसर की धवलता, उसकी गरिमा ऊपरी श्रद्धा से फलीभूत नहीं दिखती। मुझे तकलीफ होती है जब कुछ लोगों से यह सुनता हूँ कि जाना पड़ता है, समाज का काम है, खड़ा होना पड़ता है, लेकिन अब अंदर से श्रद्धा नहीं उठती। सच कह रहा हूँ मैं, मेरा एक एक शब्द सच है, जोर दे करके कह रहा हूँ। मुझे तकलीफ होती है तब। हम सुन क्या रहे हैं, क्यों सुन रहे हैं, क्या हो गया है, क्या हो रहा है और होगा क्या? जब ऐसा ही चलेगा तब होगा क्या? एक बात, कई बार कुछ लोग किसी के अतीत पर प्रश्न उठाते हैं और उस अतीत पर प्रश्न उठाते हुए इस बात की दुआई देते हैं कि जिसका अतीत इतना कृष्ण पक्ष पक्ष से भरा हुआ रहा, वो व्यक्ति समाज का नेतृत्व नहीं करना चाहिए। अब इसमें दो संदर्भ हैं। देखिए, पहली नजर में अगर आप ये समझ लें कि जिस व्यक्ति का अतीत इतना कृष्ण पक्ष का रहा, जिसने इतने इतने इस तरह के काम किए, वो समाज का नेतृत्व करे तो फिर क्या करेगा? हो सकता है एक पक्ष ये सही हो, लेकिन मैं जिस दूसरे पक्ष की बात कर रहा हूँ, हम उसे भी नहीं नकार सकते। अगर किसी व्यक्ति का अतीत कृष्ण पक्ष का रहा हो तो क्या उसका वर्तमान और उसका भविष्य कभी स्वर्ण पक्ष का नहीं हो सकता? व्यक्ति से गलतियाँ होती है। अगर किसी ने कोई गलती कर ली, उसकी सजा भोग ली और उसके अंदर अगर काबिलियत है तो क्या समाज को उसका उपयोग नहीं करना चाहिए?
इतिहास इस बात का गवाह है कि डाकू लुटेरे भी बहुत बड़े संत बने हैं। तो क्या समाज का कोई व्यक्ति जिसके अतीत पर कुछ ऐसे निशान हो जो देखने में, सुनने में अच्छे नहीं लगे, तो क्या उसका भविष्य स्वर्णिम नहीं हो सकता? हम ये कैसे कह सकते हैं? बात कुछ लंबी हो गई है, समापन की राह पर आ रहा हूँ और maryada mahotsv की इस शानदार परंपरा के लिए मैं अपने सभी सधार्मिक भाई बहन, श्रावक श्राविका और सभी चारित्रिक आत्माओं को हृदय से नमन, अभिनंदन, वंदन करता हूँ और ये अपेक्षा करता हूँ कि मर्यादाओं की पुकार को हम सब मिलकर के सुने और जहाँ जहाँ मर्यादाएं चूक रही है वहाँ वहाँ उन मर्यादाओं की लक्ष्मण रेखा को हम थोड़ी मजबूत करते हैं, उन्हें मजबूर न करें। व्यूवर्स, बहुत बहुत आभार, शुक्रिया। अगर मेरे किसी शब्द से किसी का मन आहत हो तो मुझे माफ़ करें। मेरा मकसद कभी किसी पर व्यक्तिगत रूप से कटाक्ष करने का नहीं रहता, लेकिन व्यवस्थाओं पर बात करता हूँ। और मैं ये भी नहीं कहता कि मैं जो कहता हूँ वो ही सच है। हो सकता है मेरे समझने में भी भूल हो सकती है और मैं हमेशा इसका आमंत्रण भी देता हूँ कि आप, आपको अगर लगे कि मैं कहीं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट करें, क्योंकि सही होने के लिए मैं हमेशा तैयार रहता हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत आभार, नमस्कार।